उत्रप्रदेश की मुखी मंत्री रह चुके अखिलेश यादों की पतनी डिम्पल यादों भी राजनीती में काफी मशू हैं सईयूग से ही सही लेकिन वो प्रदेश की पहली ऐसी महिला है जिनसे कोई भी चुनाव नहीं लड़ना चाहता था राजनीती की शुरुआत में डिम्पल को भले ही हार का सामना करना पड़ा हो लेकिन अपनी द्रड एक्छा शक्ती से आजवे राजनीती में अपना लोहा मनवा रही है उन्होंने 2009 में फिरोजाबाद निर्वाचन शेत्र से लोगसभा का उप्चुनाव लड़ा जिसमें वो हार गई और अभिनेता राजबबर जीत गए थे लेकिन 2012 में कनोज शेत्र से वो लोगसभा उप्चुनाव में खड़ी हुई जिसमें उनके सामने कॉंग्रेज और बहुजन समाज पार्टी ने अपना कोई प्रत्याशी नहीं उतारा और जो अन्यदल के प्रत्याशी थे उन्होंने भी अपने नामांकन वापस ले लिये थे राजनीती में अपनी जिमदारियों के साथ डिमपल अपने पती अखिलेश का भी हाथ पटाती हैं वे अखिलेश का समय समय पर सला देने के साथ ही उनके सोशल अकाउंट को भी स्वयम देखती हैं वे एक मात्र महिला सांसद है जिनके पती मुख्य मंत्री थे और जिनके ससुर भी उसी सदन के सदस्य हैं। डिमपल का जन्म 1978 में पूने के आर्मी करनल ऐसी रावत की यहां हुआ उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई पूने से की है। डिमपल ने लखनो विश्व द्याले से सनातक शिक्षा की जिस दुरान उनकी मुलाकात अखिलेश से हुई। विवा के बाद वे ससुर मुलायम से यादो की पार्टी से जुड़ गए। डिमपल के तीन बच्चे हैं जिनमें दो पुत्री और एक पुत्र है। अधीती, टीन और अरजुन। टीना और अरजुन जुड़वा हैं अखिलेश यादो के काम में व्यस्थ होने की कारण डिमपल यादो बच्चों के लिए समय निकाल लेती हैं।